हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं integra essentia लिमिटेड शेयर की और इसमें देखने वाले हैं कि क्या Integra essentia लिमिटेड से संबंधित कोई न्यूज़ निकल के आई है क्या, क्या इसमें ऑपरेटर की सक्रियता अभी भी दिखाई दे रही है या ऑपरेटर शांत होकर बैठे हैं। साथ ही साथ हम इसमें ये भी देखने वाले हैं कि आज मार्केट में क्या हुआ है, अगर जो इसमें गिरावट आई है उसके पीछे कारण क्या है। और इस वीडियो में हम ये भी देखने का प्रयास करेंगे कि इसका जो टेक्निकल इंडिकेटर है, जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो क्या बता रही हैं, क्या ये शेयर ऐसे ही गिरता रहेगा या अपसाइड जाने का प्रयास करेगा। तो हम इस वीडियो में इसके टेक्निकल जो इंडिकेटर होते हैं उसे भी पढ़ने का प्रयास करेंगे और उससे भी एक तरीके से देखने का भी प्रयास करेंगे। और साथ ही साथ हम जाते जाते इस वीडियो में Gg engineering से संबंधित जो कुछ अपडेट आई होंगी उसे भी देखने का प्रयास करेंगे और डिलीवरी पैटर्न के साथ साथ इसमें यह भी देखने का प्रयास करेंगे क्या कुछ अपडेट्स आया है या नहीं, क्या कुछ न्यूज आई है या नहीं और इसमें ऑपरेटर कैसे सक्रिय हुए हैं या शांत बैठे हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसका जो चार्ट पैटर्न बता रहा है कि आज भी इस कंपनी में लगभग ढाई परसेंट की गिरावट देखी गई है, जो कि पिछले कई दिनों से लगातार जारी है और आज भी इसमें गिरावट देखी गई है। हालांकि इस कंपनी ने बोनस शेयर का अनाउंस भी किया है, जो कि आने वाले एक दो महीने में आप देखेंगे कि इसे मिलता हुआ नज़र आएगा और इस पर चर्चा होती हुई नज़र आएगी, लेकिन इसके बावजूद भी इसमें गिरावट देखी जा रही है। और साथ ही साथ इस कंपनी में एक जो है G G engineering limited share का मर्जर भी होने वाला है, इससे संबंधित भी न्यूज़ जो है पिछले महीने आई हुई है और इसे लगातार आर्डर भी मिलते जा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इसमें गिरावट देखी जा रही है। और आज भी ये शेयर जो है लगभग ढाई परसेंट की गिरावट के साथ पाँच रुपये साठ पैसे पे बंद होता हुआ नजर आया है, जबकि पाँच दिन के चार्ट पैटर्न की बात करें तो दस परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के दिया है। एक महीने में लगभग छब्बीस परसेंट का, जबकि छः महीने की बात करें तो ग्यारह से बारह परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के दिया है। अर्थात ये पूरे साल भर ही निगेटिव रिटर्न निकाल के देता हुआ नजर आया है और इसमें फिलहाल कोई भी तेजी आती हुई नहीं दिखाई दी है। लेकिन जैसे ही ये न्यूज़ जो निकल के आई हैं, चाहे वो मर्जर से संबंधित न्यूज हो या बोनस से संबंधित न्यूज हो, ये जैसे ही निकल के आएंगी, जैसे ही ये रिकॉर्ड डेट है और एक्स डेट है वो उसकी घोषणा होगी बोनस शेयर की, आप देखेंगे कि इसमें तेजी भी आती हुई नज़र आ सकती है और इसमें ऑपरेटर की सक्रियता भी दिखाई दे सकती है। अब हम अगर बात करें इसमें कुछ अनाउंसमेंट की, तो फिलहाल इसमें कोई भी अनाउंसमेंट या न्यूज़ निकल के आती हुई नहीं दिखाई दे रही है। अर्थात इसमें न्यूज़ बेस्ड तो इसमें गिरावट नहीं दिखाई दे रही है, नहीं कोई ऐसी न्यूज निगेटिव न्यूज़ आई है जिसके कारण इसमें गिरावट होती हुई दिखाई दे। अर्थात इसमें अब हम चलते हैं, ये भी देखने का प्रयास करते हैं कि इसमें डिलीवरी कितनी उठाई जा रही है, क्योंकि न्यूज़ तो इसमें कोई ऐसी नहीं आई है जिसके चलते इसमें गिरावट देखी गई हो। तो हम अगर डिलीवरी पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इसमें अच्छी खासी डिलीवरी उठती हुई नजर आई है। जब मार्केट बंद हुआ है उस समय लगभग इसमें इकसठ लाख छप्पन हज़ार पचपन शेयरों की टोटल जो है ट्रेडिंग हुई है और इसमें लगभग आधे से ज़्यादा यानी छप्पन से संतावन परसेंट जो है डिलीवरी उठती हुई नज़र आई है, लगभग पैंतीस से छत्तीस लाख शेयर। जो ये बता रहा है कि जितनी तेज़ी से इसमें ट्रेडर हावी होते हुए नज़र आ रहे हैं, उतनी ही तेज़ी से इसमें इन्वेस्टर भी हावी होते हुए नज़र आ रहे हैं। एक तरफ जहां ट्रेडर अच्छा खासा प्रॉफिट बुक करते हुए नज़र आ रहे हैं, वहीं जो इन्वेस्टर हैं वो फ़िलहाल इसमें 35 लाख के आसपास डिलीवरी उठाते हुए नज़र आ रहे हैं। अर्थात दोनों जो है अपना इस पे भरोसा दिखाते हुए नज़र आ रहे हैं। तो हम अगर बात करें इसमें ऑपरेटर की भूमिका की, तो इसमें आप देख रहे हैं कि इसमें दो लोग जो है पंद्रह तारीख को जब मार्केट बंद हुआ था शुक्रवार को, तो उस समय खरीदते हुए नजर आए थे। और इसमें से अगर हम बात करें तो चौंतीस लाख नवासी हज़ार अर्थात पैंतीस लाख शेयर एक ने खरीदा था, जिसका नाम है बिट सिक्योरिटीज है, और दूसरे ने लगभग साढ़े सत्ताईस लाख शेयर खरीदते हुए नजर आए थे। लेकिन दो लोगों ने खरीदारी की थी और चार लोग ये इसमें से आप देख रहे हैं कि बेचते हुए नजर आए थे। और यही कारण है कि इसमें गिरावट देखी गई थी अच्छी खासी। और एक तरफ जहां चौबीस लाख पचहत्तर हज़ार, अट्ठारह लाख, पच्चीस लाख और अड़तालीस लाख शेयर जो है कि बिकवाली की गई थी, उसी में लगभग पचास से साठ लाख शेयर जो है खरीदा गया था। अर्थात बिकवाली हावी होती हुई नजर आई थी पंद्रह तारीख को खरीदारी पे, जिसके कारण इसमें अच्छी खासी गिरावट देखी गई थी। और उससे पहले अगर हम बात करें तो चौदह तारीख को भी इसमें परचेजिंग हुई थी और बिकवाली भी हुई थी अच्छी खासी। अर्थात परचेजिंग तो बहुत कम हो रही है और सेलिंग लेकिन बहुत ज़्यादा हो रही है, जिसके कारण इसमें लगातार गिरावट देखा जा रहा है। जो ये बता रहा है कि इसमें ऑपरेटर जो है रिटेल इन्वेस्टर को अच्छा खासा उल्लू बना रहे हैं और प्रॉफिट बुक के बुक करके निकलते हुए नज़र आ रहे हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट बुक भी कर रहे हैं और रिटेल इन्वेस्टर इसमें फ़िलहाल फंसते हुए नज़र आ रहे हैं। अब हम अगर बात करें इसके टेक्निकल इंडिकेटर की, इसमें तो इसमें लोग लगभग छब्बीस जो है एनालिस्टों ने अपना मत रखा है और ये जो है स्ट्रांग सेल का जो सजेशन देते हुए नज़र आ रहे हैं। जबकि हम बात करें उस लेटर्स की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसमें भी सेलिंग का मत देते हुए नज़र आ रहे हैं लगभग ग्यारह एनालिस्ट। जबकि अगर हम बात करें मूविंग एवरेज का, तो इसमें लगभग पंद्रह एनालिस्टों ने अपना मत रखा हुआ है, जिसमें से चौदह जो है सेलिंग का मत देते हुए नज़र आ रहे हैं। अब हम अगर बात करें कि इस कंपनी में क्या कुछ बताया जा रहा है इसका, तो इसका आर एस I value है वो फिलहाल बत्तीस के आसपास होता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि न्यूट्रल है, जो ये बता रहा है कि इसमें आगे भी जा सकते हैं और पीछे भी। जबकि एम एस ए डी जो लेवल है वो फिलहाल सेल करता हुआ इसको दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हम बात करें मूविंग एवरेजों की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं चाहे वो दस दिन का मूविंग एवरेज हो, चाहे वो बीस दिन का मूविंग एवरेज हो, या फिर तीस दिन का मूविंग एवरेज हो, या चालीस दिन का या पचास दिन का मूविंग एवरेज हो, एक्सपोनेंशियल या सिंपल मूविंग एवरेज हो, या सौ दिन का सिंपल और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हो, या फिर दो सौ दिन का जो एक्सपोनेंशियल और सिंपल मूविंग एवरेज हो, सारे के सारे जो है सेल का अपना मत देते हुए नजर आ रहे हैं। अर्थात इस कंपनी में फ़िलहाल जो लगातार सेलिंग चल रही है, जिसके कारण इसमें इंडिकेटर भी सेल का मत देते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन जैसे ही कोई अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ निकल के सामने आएगी तो आप देखेंगे ये सारे इंडिकेटर जो है, जो फिलहाल सेल का अपना सजेशन देते हुए नजर आ रहे हैं, वो फिलहाल बाई का भी सजेशन देते हुए नज़र आ सकते हैं। तो, तो दोस्तों इसमें हम एक चीज़ आपको डिस्क्लेमर के रूप में कहना चाहेंगे कि ये जो वीडियो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, ये कोई भी इन्वेस्टमेंट की जो है सलाह नहीं देता है। इसमें जो भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं या फिर निर्णय लेते हैं इन्वेस्टमेंट से संबंधित, तो अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क जरूर करिए और साथ ही साथ इसमें जो भी इन्वेस्टमेंट करिए उसकी पूरी जिम्मेदारी लेते हुए कोई भी इन्वेस्टमेंट करने का प्रयास करिए, ताकि आपका भविष्य और निवेश दोनों सुरक्षित रहे। और इसमें उतना ही इन्वेस्टमेंट करने का प्रयास करिए जितना कि आपके हेल्थ, फाइनेंशियल जो हेल्थ है उस पर कोई भी असर न डाले। क्योंकि ये जो कंपनी है फिलहाल एक पेनी शेयर है और पेनी शेयर में ये कंपनी फ़िलहाल एक समय तो भागी थी, लेकिन अब गिरावट देखी जा रही है इसमें। और ऐसे ही पेनी शेयर में खेल चलता रहता है और इसमें ऑपरेटर की भूमिका भी दिखती हुई नज़र आती है। अब हम अगर बात करें कि G G engineering लिमिटेड क्या बोल रहा है, तो G G लिमिटेड जो engineering लिमिटेड है उसमें भी फिलहाल दो परसेंट का लोअर सर्किट लगता हुआ नजर आ रहा है। और पिछले पाँच दिन के चार्ट पैटर्न की बात करें तो इसने लगभग आठ से नौ परसेंट का रिटर्न निकाल के निगेटिव में दिया है, जबकि एक महीने की बात करें तो छियासी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न निकाल के देता हुआ नजर आया है। और ये सिर्फ इसलिए हुआ है कि इसमें ऑपरेटर भर भर के माल उठाते हुए नजर आए थे और अच्छा खासा इसमें खरीदारी भी देखी गई थी, जिसके कारण ये अच्छा खासा भागता हुआ नजर आया था। और पिछले छः महीनों में ही इसने अपने शेयर होल्डर के पैसे को लगभग एक सौ अस्सी परसेंट बढ़ाता हुआ नजर आया था। और अभी जो है इसमें फ़िलहाल ऑपरेटर की जो भूमिका है वो फ़िलहाल शांत होती हुई नज़र आ रही है अब, लेकिन इसमें अभी भी लोअर सर्किट लगता हुआ नज़र आ रहा है, अर्थात सेलर्स बहुत ज़्यादा हावी हैं बायर्स पे और इसमें सेल तो एकदम नहीं होगा। हालांकि बाइंग हो सकती है, लेकिन अगर कोई सेल करना चाहे तो बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि ये लोअर सर्किट में लगता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम अगर बात करें इसमें अपडेट की, तो इसमें कोई भी फ़िलहाल अपडेट निकल के आता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो पिछला अपडेट निकल के आया था वो चौदह तारीख को निकल के आया था, जिसका वीडियो हमने बनाया हुआ है, उसको हम इसके इंड स्क्रीन में दे देंगे, जाके वहाँ से इसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी ले सकते हैं। और इसमें से संबंधित जो आगे और भी जो डिटेल निकल के आएंगे, जो न्यूज़ निकल के आएगी, वो भी हम वीडियो बना के कवर करते हुए नजर आएंगे। अगर हम बात करें आज के डिलीवरी पैटर्न की, तो इसमें फिलहाल आप देख रहे हैं कि अच्छी खासी खरीदारी देखी जा रही है। लगभग एक करोड़ चौहत्तर लाख अड़सठ हज़ार शेयरों की खरीदारी देखी गई है और इसमें से पूरे के पूरे डिलीवरी के रूप में उठते हुए नजर आ रहे हैं। अर्थात फिर से इसमें ऑपरेटर की सक्रियता बढ़ती हुई नजर आ रही है, क्योंकि एक करोड़ चौहत्तर लाख शेयरों की खरीदारी होने का मतलब ही है कि ऑपरेटर इसमें फिर से सक्रियता आने वाले समय में दिखा सकते हैं। और जो ये लोअर सर्किट इस समय लगता हुआ नज़र आ रहा है वो फिलहाल अपर सर्किट में भी बदलता हुआ नज़र आएगा। तो जो जो ये बोल रहे हैं कि इसमें सेल नहीं हो रहा है, तो जल्द ही हो सकता है आपको ये भी मौका मिले कि आप जो है इसमें सेल करते हुए नज़र भी आ सकते हैं और आपको ये मौका भी मिल सकता है कि आप अपने शेयर को भी सेल कर सकें। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पे मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।